देखिए Successive Differentiation हमने पढ़ा, nth derivative of sine a x plus b, cos a x plus b, e to power a x, cos a to power a x, log a x plus b, a x plus b to power n, सब पढ़ा हमने, ठीक है। अब यहाँ पर हो ये रहा है कि अगर मान लिया दो फंक्शन मल्टीप्लाई में है तो क्या करेंगे आप? तो आप कहेंगे वेरी सिंपल, अगर first function into second function को डिफ्रेंशिएट करना हो तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं first function into d by d x of second function plus second function into d by d x of first function. लेकिन हमने कहा नहीं, आप इसका nth derivative करो बोला, मतलब अभी एक फंक्शन के nth derivative में तो आंखें बाहर निकल आई लोगों की, अभी तो दो फंक्शन इंटू में आ गए, तो उसका nth derivative हम कैसे करें? तो लेबनीज साहब ने इसके लिए एक फॉर्मूला दिया, ठीक है, उस प्रूफ करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है Leibnitz's Theorem. क्या स्टेटमेंट है देखो ध्यान से। इन्होंने कहा कि अगर स्टेटमेंट देखिए इसकी क्या है, if u and v are the function of x, are the function of x. यहां पर कैलकुलस में x जो है बिल्कुल हीरो है, जिसको चाहो x के फंक्शन में डिफ्रेंशिएट करते हो। तो उन्होंने कहा अगर u और v x के फंक्शन है, हैं कोई भी है, जैसे एक e to power x है, एक cos x plus b है, एक x power n है, एक sin x है, तो अगर इसका nth derivative निकालना हो, dn of u into v निकालना हो, तो दोनों का मल्टीप्लाई करो, उसका nth derivative निकालना हो, तो लेबनीज साहब ने एक फॉर्मूला दिया। उन्होंने कहा देखिए इसका dn of u निकाल लो इंटू v लिख दो, मतलब फर्स्ट का nth derivative into second derivative plus n c one, ये आपने एक बाइनोमियल थ्योरम की तरह लग रहा है, इसका एक बार कम करते जाओ, इसका एक बार बढ़ाते जाओ, तो इसका एक कम हो जाएगा, तो d n minus one of u into d of v, नहीं समझे, प्लस एन सी टू, इसका एक और कम करो भाई, इसको एन बार डिफ्रेंशिएट किया, इसको कुछ नहीं किया, इसका एक कम बार किया, इसको एक बार किया, इसका दो कम बार किया, फिर इसको दो बार किया, तो जितना इसको कम करोगे उतनी बार इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, एन बार, d n minus d n minus two u into d two of v plus so on plus last में आएगा एन सी एन।
कहाँ तक कर
अब एन सी एन में जब आप d to power n minus n करोगे तो हट जाएगा ना, तो डी एन ऑफ we. तो ये Leibnitz's Theorem का स्टेटमेंट है पहली बात तो।
एन माइनस एन करेंगे तो डी हो जाएगा।
अच्छा, एन माइनस एन करोगे तो डी पावर जीरो नहीं हो जाएगा, और समथिंग पावर जीरो डी होता है कि वन होता है, वन होता है ना, तो हाँ यू बचेगा, U into, ठीक है, नोट करिए इसको पहले स्टेटमेंट, फिर इसको हम बताते हैं। यू बचेगा, मतलब जीरो बार डिफ्रेंशिएट करने मतलब होता है कि वो केवल ऐसे लिखा रहेगा। तो ये पहले स्टेटमेंट लिखिए फिर प्रूफ कराया जाए। अब देखिए इसका प्रूफ जो होता है वो मैथमेटिकल इंडक्शन के मेथड से प्रूफ करते हैं। अगर आपको याद हो इंटरमीडिएट में, जैसे कोई वहाँ कोई फॉर्मूला होता था one plus two plus three up to n is equal to क्या होता है, n n plus one by two. तो एक तो तरीका ये होता है कि ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, एपी है ना, उसके एन टर्म का सम लगा दो, n by two two a plus n minus one d, तो अपने आप फॉर्मूला प्रूफ हो जाएगा। लेकिन हमेशा हम सीरीज पहचानते नहीं, हर सीरीज थोड़े हम पहचानते हैं। तो हम वहाँ क्या करते थे, हम इसको मैथमेटिकल इंडक्शन से वेरीफाई कर लेते थे। क्या तरीका था याद हो, आप एन को पहले वन लिखते थे और फिर कहते थे कि एल एच एस की वैल्यू और आर एच एस की वैल्यू सेम है। फिर आप एन की एक वैल्यू मानते थे के और आप कहते थे के पे वैल्यू सेम है, मतलब दोनों साइड सेम आएगा, उसमें प्रूफ नहीं करते थे। फिर इसके जस्ट बाद की वैल्यू लेते थे के प्लस वन और इसका इस्तेमाल करते हुए इसको प्रूफ कर देते थे कि अगर हम यहाँ पर एन को के प्लस वन लिखें तो वहाँ अपने आप के प्लस वन आ जाएगा। याद है, इसको कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। तो इसको भी उसी मेथड से हम प्रूफ करेंगे, ठीक है। देखिए तो we prove this by mathematical induction. देखो तो क्या तरीका होता है, पहले स्टेप वन हम पहले लिखेंगे for n is equal to one, n को वन लिखेंगे। देखो जब एन यहाँ लिखते हो तो जाते हो एन सी एन तक, जब एन को वन लिखोगे तो जाओगे N C sorry one C one तक, ठीक है। तो जब एन को वन लिखोगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, d of u into v आएगा। यहाँ एन को वन लिख रहे हैं, एन को वन लिखा तो यह आपका डी ऑफ यू आएगा इंटू we आएगा। वन सी वन की वैल्यू क्या होता है, जीरो, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, वन। और इसको एन को लिखोगे वन तो वन माइनस वन जीरो, यानी केवल यू आएगा इंटू डी ऑफ we, यही तो आएगा। आगे तो बढ़ेंगे नहीं आप, क्योंकि आपको कहाँ तक जाना है, वन सी वन तक। अब बताइए Pruduct_rule आपने जो इंटर में पढ़ा क्या पढ़ा, फर्स्ट फंक्शन का differentiation into second function plus second function का Differentiation इंटू फर्स्ट फंक्शन, वही लिखा है ना। यानी इस it is true, it is true for n is equal to one, यानी n is equal to one के लिए ये ट्रू हो गया। अब क्या करेंगे, स्टेप टू में क्या तरीका था, हम इसको मान लेते हैं कि n is equal to k के लिए सही है, इसको प्रूफ करने की जरूरत नहीं होती है। Let it is true, let it is true for n is equal to k, ठीक है। तो लिखिए यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा d k of u into v is equal to, सब एन को के रख दीजिए उठा करके, तो क्या आएगा, d k of u into v plus k c one d k minus one of u into d of v plus so on. Last में यहाँ आएगा के सी के डी के, सॉरी ये तो के माइनस के हो जाएगा ना, u into d k of v. Question number 1 डाल दीजिए। यानी हमने एन को के के लिए सही मान लिया कि के बार हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो result will be the same, ठीक है। तो ये आपने के बार डिफ्रेंशिएट कर लिया, ठीक है। D K of u into v plus K C one, D K minus one of u into D of v plus K C two, मतलब ये एक एक बार कम होता जाएगा Differentiation, इसका एक एक बार बढ़ता जाएगा, कहाँ तक जाएगा, के टाइम्स, ठीक है। अब हमको क्या प्रूव करना है कि के प्लस वन के लिए सही है या नहीं है। तो के प्लस वन के लिए क्या करें, इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दें और हमारा रिजल्ट में के प्लस वन आ जाना चाहिए अपने आप। तो अगेन डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन 1, एक बार और डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो एक बार और करोगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा डी के प्लस वन आएगा, नहीं आएगा, आएगा ना। जरा यहाँ देखिए, यहाँ पर दो फंक्शन मल्टीप्लाई में है ना, तो इसका Differentiation क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन का Differentiation d k plus one of u into second function, एक ही बार तो डिफ्रेंशिएट कर रहे हो, प्लस सेकेंड फंक-, फर्स्ट ऐसे लिखा रहेगा और इंटू सेकेंड फंक्शन, ये आ गया इसका, यहाँ लगा दिया Pruduct_rule एक बार Differentiation का, first function d k of u into second function का Differentiation plus second function v, और फर्स्ट का एक बार और करेंगे तो क्या बन जाएगा, डी के प्लस वन, एक एक डी बढ़, पावर बढ़ जाएगी ना, प्लस यहाँ पे आइए, ये के सी वन लिखा हुआ है, अब यहाँ भी दो फंक्शन है, तो देखिए फर्स्ट फंक्शन का Differentiation क्या हो जाएगा, जब एक बार और करोगे पावर एक बढ़ाओ तो क्या हो जाएगी, एक पावर करोगे तो डी के आएगा ना भाई, के टू क्यों आएगा, के माइनस वन है और प्लस वन करिए,
के माइनस वन प्लस
अगर हम हाँ, के आएगा ना तो आएगा d k of u into d of v plus d k minus one तो पहले से है और इंटू डी ऑफ we, यही आएगा ना। हमको जानबूझ के एक स्टेप बढ़ाना पड़ा क्योंकि कुछ सिमेट्री चेक करनी पड़ेगी ना, कुछ फंक्शन को एक साथ लिखना पड़ेगा। प्लस यहाँ पे आइए के सी टू, के सी टू, इसका Differentiation एक पावर बढ़ाओ इसकी, क्या आएगा भाई, के माइनस टू पावर है ना, तो एक बढ़ाओगे तो क्या हो जाएगा, के माइनस वन, तो d k minus one of u into d two of v plus D k minus two of u into D R D three of v, यही आएगा ना। इस प्रकार से ये डिफ्रेंशिएट हो जाएगा। लास्ट स्टेप देखिए, लास्ट में क्या है, के सी के, के सी के, देखिए डी का Differentiation d of u into D k of v plus U into d k plus one, d k plus one of v. ये हो गया आपका, एक बार और डिफ्रेंशिएट किया। अब आप कहेंगे अब यहाँ आपने के प्लस वन नहीं लिखा, यहाँ थोड़े लिखेंगे, हम तो एक बार डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं इसको, तो जिसका डिफ्रेंशिएशन होगा वही तो के बढ़ेगा। यहाँ के
ये आया जैसे डी की पावर के यू और डी वी और जब आपने किया था के माइनस वन
यानी हाँ हाँ भाई, भाई देखो ये कितनी बार डिफ्रेंशिएट हो रहा है, के माइनस वन बार। भाई डी में हम क्या करते हैं, तीन बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, डी थ्री लिखते हैं, चार बार करते हैं, डी फोर लिखते हैं।
प्लस करते हैं, जब प्लस कर दिया
जब, जब के माइनस वन बार किया, एक बार और किया तो एक और पावर बढ़ गई, तो के ही तो आएगा।
और इस सेकंड वाले में के माइनस
ये फंक्शन ऐसे लिख दिया। अच्छा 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 अच्छा, इसको डी टू होना चाहिए। अरे वाह, हम इसीलिए गलत लिख रहे थे, जिससे आप ध्यान से देख रहे हैं, नहीं देख रहे हैं, चेक कर रहे थे। नोट करिए, इसको जगह बहुत लेगा ना ये। अब देखो इसको एडजस्ट कैसे किया जाए, देखो ध्यान से, ये d k plus u into v तो एक ही स्टेप दिख रहा है ना, और कहीं ये चीज़ दिखी है और कहीं नहीं लिखी हुई है। <clears throat> तो ये क्या हो गया, d k plus one of u into d of v plus, ये एक ही बार है ना। अब देखो ध्यान से, d k of u into d of v दो जगह लिखा है ना, d k of u into d of v यहाँ भी है और यहाँ भी है, इसे कॉमन ले लिया जाए तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा वन प्लस के सी वन, और बाहर क्या लिखेंगे, d k of u into d of v plus, आगे देखते हैं, देखो d k minus one of u into d two of u यहाँ लिखा है और वही चीज़ यहाँ लिखी हुई है, कॉमन ले लीजिए तो क्या बचेगा, k c one plus k c two common हो गया, ये बाहर हो जाएगा, d k minus one of u into d two of v plus one. Last step करिए, क्योंकि अब ये वाला हम पकड़ेंगे तो इसके बाद वाला लिखा नहीं हमने, अब लास्ट में केवल ये लिख दीजिएगा, के सी के तो वन होता है ना, केवल ये लिख दीजिएगा, लास्ट में आएगा plus u into d k plus one of v. ठीक है, अब जरा समझिएगा कुछ मैथमेटिक्स, बाइनोमियल थ्योरम में चलते हैं। बाइनोमियल थ्योरम में एक चीज़ हमने पढ़ी है, थोड़ा सा इसको ये स्टेप नोट करिए, इसी स्टेप में एक अमेंडमेंट करेंगे, नोट करिए। अब जरा देखिएगा, इस स्टेप को आगे बढ़ाते हैं, के प्लस वन है यहाँ पर, इसको के सी जीरो कर सकते हैं। तो हमने बाइनोमियल थ्योरम में एक फार्मूला पढ़ा है, N C R plus N C R minus one is equal to, we know that हमने पढ़ा है N C R plus N C R minus one is equal to N plus one C R. ये पास्कल का नियम था।
ये हम मैथमेटिक्स में पास्कल का नियम पढ़ते हैं, पास्कल्स लॉ। अब आप कहेंगे पास्कल का तो प्रेशर का लॉ होता है, तो लॉ बहुत सारे होते हैं, यहाँ आपने पढ़ा है, ठीक है। सो अच्छा, इधर क्या चल रहा था, इधर चल रहा था डी ए, डी के ऑफ क्या था, इधर, इधर क्या लिखा हुआ था, डी के प्लस वन, इधर चला था D K plus one of U into V चल रहा था ना। अब जरा देखो ध्यान से, ये तो ऐसे लिखा रहने दो, क्या लिख रहा हूं, D K plus one of U into D of V plus, देखो यहां जरा देखिए के सी वन लिखा है, ये के सी वन, और ये एक कम हो गया के सी जीरो, तो ये के प्लस वन होगा, और ये बड़ा वाला लिखा जाता है ना भाई, यहाँ आर है या आर माइनस वन है,
ये केसी है।
मैं इस फार्मूले में इसको फिट कर रहा हूँ। ये N C R, N C R minus one है ना, एन दोनों में सेम है ना, यहाँ के दोनों में सेम है, यहाँ वन है, यहाँ जीरो है, यहाँ वन है, यहाँ जीरो है, तो ऊपर एक बढ़ा देते हैं, ऊपर एन प्लस वन हो जाता है और नीचे बड़ा वाला लिखते हैं, तो के प्लस वन सी वन हो जाएगा ना, और D K of U into D of V plus K C one plus K C two को के प्लस वन सी टू ले सकते हैं, के प्लस वन सी टू और D K minus one of U into D two of V plus so on, last में क्या आएगा U into D K plus one of V. अब देखो अगर अब यहाँ पर फार्मूला अप्लाई करेंगे Leibnitz's Theorem, तो देखो ये ट्रू आ रहा नहीं आ रहा है। आप के प्लस वन पे कर रहे हो ना, तो क्या फार्मूला होता है, D K plus one of U into D of V, सही है ना, हाँ ठीक है, प्लस के प्लस वन सी वन, एक ये कम हो जाता है तो के प्लस वन एक कम करिए तो के हो जाएगा, और ये एक बार डिफ्रेंशिएट होता है। पता इसके डिफ्रेंशिएशन यहाँ कुछ गड़बड़ है, ये स्टेप गड़बड़ है कुछ, ये गड़बड़ है, ये डी ऑफ वी नहीं है, ये वी है केवल, क्योंकि डी ऑफ वी होता तो वहाँ कॉमन हो जाता ना, ये वी है केवल, वही कुछ गड़बड़ है। देख लीजिए स्टेप में, क्या तो लिखने में गड़बड़ हो गया है, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। क्यों, देखिए इसका डिफ्रेंसिएशन और इसका डिफ्रेंसिएशन, पावर का ऐड हमेशा के प्लस वन आना चाहिए। यहाँ पे आइए, फिर हमने क्या कहा, K plus one C one, N C one होता था ना, N C one, K plus one C one, इसको एक बार कम कर दो तो डी के ऑफ यू हो जाएगा into D of V plus यहाँ भी के प्लस वन आएगा, के प्लस वन सी टू, इसको एक कम करो तो के प्लस वन में जब टू माइनस करोगे तो के माइनस वन आएगा ना, इसको दो भाई इसको इसको माइनस करते हैं, जो आता है उतनी बार u को डिफ्रेंशिएट करते हैं, जो यहाँ लिखा होता है उतनी बार v को डिफ्रेंशिएट करते हैं। और u के डिफ्रेंशिएशन जितनी बार करना है और v को जितनी बार करना है, इन दोनों का सम इसके इक्वल होना चाहिए हमेशा। जैसे पांच बार करना है तो u को जितनी बार करोगे और v को जितनी बार करोगे मिला के पांच बार होना चाहिए। जैसे u को तीन बार करोगे तो v, v को दो बार करोगे, ठीक है। और लास्ट में लिखेंगे u into d k plus one of u v। तो देखो पूरा सिस्टम इस वाले Leibniz रूल को फॉलो कर रहा है। So it is true for, so it is true, ये देख लीजिएगा कहीं गलत लिख गया है। So it is true for k plus one also, so it is true for all the values of n। तो ये Leibniz Theorem का प्रूफ है। थ्योरी में जब आता है तो प्रूफ इंपॉर्टेंट है, नहीं तो प्रूफ अब ऑप्शनल में है तो नहीं आएगा अगर मल्टीपल चॉइस है। नोट करिए, फिर मान लें मल्टीपल चॉइस है तो वो आपसे ये लिखेगा और यहाँ बहुत सारे ऑप्शन लिखेगा तो आपसे बताएगा कौन सा पार्ट सही है, तो स्टेटमेंट तो याद ही होना चाहिए, ठीक है। नोट करिए। देखिए अब हमको Leibniz Theorem को अप्लाई करना है। जैसे कहा nth derivative of x cube cos x करना है, ठीक। अब आप कहें किसको u माने किसको v माने, देखो ध्यान से आप देख रहे थे कि u का डिफ्रेंसिएशन धीरे धीरे घटता जा रहा था और v का बढ़ता जा रहा था। पहले स्टेप में आपने v का डिफ्रेंसिएशन नहीं किया था, दूसरे में एक बार किया, फिर दो बार किया, तो जिसका डिफ्रेंसिएशन घटे मतलब वैल्यू, उसको v मान लीजिए। तो इसको u मानेंगे और इसको v मानेंगे। क्यों? पहले स्टेप में भाई होता क्या है कि अगर आपने इसको u माना और इसका nth derivative निकाला तो ये तो तीन ही तीन चार बार जीरो हो जाएगा, तीन चार स्टेप के बाद में जीरो हो जाएगा ना, तो इसको u नहीं मान सकते, इसको u मानना पड़ेगा, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है Leibniz Theorem, आप खोलिए और थोड़ा सा दिमाग भी लगाइए, मतलब Leibniz Theorem भी अप्लाई करना है तो ही है। क्या फॉर्मूला होता है देखिए, D N of cos x, ये तो फॉर्मूला होता है, इंटू we, पहला स्टेप हो गया, प्लस एन सी वन एक कम किया, D n minus one of cos x into d of x cube. अब देखिए आपने जब एक्स क्यूब को एक बार डिफ्रेंशिएट किया क्या आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, यानी अभी खत्म नहीं हुआ है, एक बार और डिफ्रेंशिएट हो सकता है, plus n C two D n minus two of cos x into d two of x cube. X cube को एक बार डिफ्रेंशिएट किया था ये आया था, दोबारा किया था ये आया था, अभी एक बार और डिफ्रेंशिएट हो सकता है, plus n C three D n minus two of Cos x into d three of x cube. अब इसके बाद जब तीन बार करोगे तो सिक्स आएगा, अगली बार में जीरो हो जाएगा, तो आप इसके बाद इसको आगे नहीं बढ़ाएंगे। अब बोले हम अगर एन बार ले जाएं तो ले तो ले जाओ एन बार, ये तो ऑलरेडी इसके बाद जीरो हो जाना है, तो इसके बाद जितनी बार आएगा एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर इसको स्टॉप कर देंगे, ठीक है। अच्छा, कॉस एक्स का nth derivative का फॉर्मूला बता दीजिए। D N of cos x का फॉर्मूला क्या बताया गया था? Cos a x plus b था ना, तो क्या था यहाँ पर? Cos x plus n pi by two था, पक्का याद है ना? चूंकि यहाँ पर ए एक्स प्लस बी तो है नहीं, अगर ए एक्स प्लस बी होता तो यहाँ पर ए की पावर एन भी आता, तो एक्स का कोफिशिएंट ऑलरेडी वन है तो उससे कोई मतलब है नहीं, तो इसका एन बार डेरिवेटिव क्या आएगा? कॉस एन, क्या लिख रहा हूँ, x plus n pi by two into x cube plus n C one की वैल्यू क्या होती है? एन होती है। कैलकुलेशन थोड़ा लेंदी है। अब इसको एन माइनस वन डिफ्रेंशिएट कर रहे हो ना, तो एन की जगह क्या हो जाएगा? एन माइनस वन, तो आएगा cos x plus n minus one into pi by two, और एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन क्या आएगा? Three x square plus n C two की वैल्यू क्या होती है? एन को दो बार खोलिए, n n minus one upon factorial two, यही होता है ना। इसको एन माइनस टू बार डिफ्रेंशिएट करिए तो क्या आएगा? कॉस एक्स प्लस एन को लिखेंगे n minus two into pi by two, और इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करिए तो एक बार किया है तो क्या आया था? थ्री एक्स स्क्वायर, इसको दोबारा करेंगे तो सिक्स एक्स हो जाएगा, तो आ गया six x plus n C three की वैल्यू क्या होगी? एन को तीन बार खोलिए, n n minus one n minus two upon three into two into one. अब एन की जगह क्या रखेंगे? एन माइनस थ्री, तो आएगा cos x plus n minus three pi by two और इंटू इसका सिक्स हो जाएगा। समझ में बात नहीं आई? ये हो गया डिफ्रेंशिएशन। अब थोड़ा सा इसको, चूंकि एंगल वैंगल कुछ कैलकुलेट होंगे, उन्हें कैलकुलेट करते हैं। तो ये टू से ये थ्री कट गया, कैलकुलेशन चेक कर लीजिएगा, थ्री टू जा सिक्स हो गया, ठीक। इसको नोट करिए, ऊपर रब करेंगे हम, थोड़ा सा लेंदी है क्योंकि कैलकुलेशन अब है यहाँ पर, नोट करिए। अब जरा देखिए, अभी ये एंगल भी सॉल्व हो जाएंगे ना, इस एंगल को भी चेक करना पड़ेगा। सावधान, इसको पहले लिख रहे हैं हम, तो ये एक्स क्यूब हो गया, ये क्या आ गया? Cos x plus n pi by two. अगला स्टेप देखिए, plus n into three x square हो गया। यहाँ देखिए हम इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो क्या आएगा? कॉस का एंगल क्या हो जाएगा? आएगा x plus n pi by two minus pi by two अगला स्टेप आइए, प्लस ये थ्री एक्स होगा into n, n minus one होगा, इसका एंगल क्या आएगा, कॉस ये आएगा x plus n pi by two minus, जब पाई बाई टू का टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पाई हो जाएगा, पाई प्लस ये सिक्स कट गया है, यहाँ आएगा आपका एन, इसमें इसमें कई लाइनों में आ रहा है, n minus two cos x plus ये आएगा n pi by two minus three pi by two. अब देखो ध्यान से, अब आपको 90 प्लस थीटा और 180 प्लस थीटा के फॉर्मूले ये नोट कर लिया ना, गलती तो नहीं है, ऊपर चेक कर लेना क्योंकि गलती होने के चांसेस हमसे बहुत हो जाते हैं, ज़रा सावधान। ये पहला स्टेप है x cube cos x plus n pi by two plus three n x square. अब देखो जरा, अगर <clears throat> 90 माइनस थीटा का फॉर्मूला आप जानते हैं, अब थोड़ा डायरेक्ट कर रहे हैं हम, क्योंकि 90 पॉजिटिव है कि निगेटिव, निगेटिव, अगर हम माइनस कॉमन ले लेते, अब इसमें हम चेंज करने जा रहे हैं, इसको चेंज आपको करना नहीं है, माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये पूरा स्टेप नेगेटिव हो जाएगा। तो कॉस 90 माइनस थीटा, अच्छा माइनस आप कॉमन लोगे तो माइनस बाहर निकल आएगा ना यहाँ, और cos minus theta minus cos theta तो होता नहीं, प्लस होता है ना। अब कॉस 90 माइनस थीटा ये हो गया ना, क्या होता है, साइन थीटा होता है ना। कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा। तो ये तो आपका आ जाएगा साइन थीटा बोले तो x plus n pi by two. समझ में आई बात? आगे आइए, प्लस यह है three x into n, n minus one. अब देखो ध्यान से, ये पाई निगेटिव है ना, आप पहले माइनस कॉमन ले लो, माइनस लोगे तो यहाँ माइनस आ जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये पूरा स्टेप नेगेटिव हो जाएगा, ये माइनस थीटा हो गया, cos minus theta plus cos theta, यानी ये साइन तो हट गया, काम खत्म। कॉस 180 माइनस थीटा क्या होता है, माइनस कॉस थीटा, 180 माइनस अपने आप में चेंज होगा और ये सेकंड क्वाड्रेंट हुआ माइनस कॉस, यानी ये आपका क्या आएगा, minus cos x plus n pi by two. पकड़ में आई बात नहीं आई? ठीक है, अब यहाँ पे आओ, plus n, n minus one, n minus two, यहाँ पे आइए, आपने यहाँ माइनस कॉमन लिया तो यहाँ निगेटिव हो गया ना, ये पॉजिटिव हो गया और ये पूरा स्टेप निगेटिव हो गया, cos minus theta plus cos theta हो गया, यानी माइनस हट गया ना, cos 360 minus theta, sorry 270, 270 minus theta, 270 वाले फॉर्मूले वैसे ही चेंज होते हैं जैसे 90 वाले होते हैं, तो पहली बार 270 माइनस यानी साइन में चेंज होगा। अच्छा 270 माइनस किस क्वाड्रेंट में होगा, थर्ड में, थर्ड में साइन पॉजिटिव होता है, निगेटिव होता है, कॉस, कॉस का चेंज होना है ना, कॉस निगेटिव होता है, तो यानी यहाँ पर आएगा माइनस, चेंज का होगा, साइन में होगा ना, x plus n pi by two. समझ में आई बात नहीं आई? पक्का? हमने ये डायरेक्ट कर दिया है, आप चाहो तो एक स्टेप बढ़ा सकते हो, ठीक है। ये वाला स्टेप हो गया आपका। अब देखिए इसमें थोड़ा सा बस हो गया, अब केवल थोड़ा सा अमेंडमेंट करके लिख लेना है। देखो ध्यान से, cos x plus n pi by two यहाँ भी आया हुआ है और कॉज यहाँ भी आया हुआ है, है ना। तो हमने क्या किया, ये कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचेगा यहाँ पर, यहाँ बचेगा एक्स क्यूब, ये माइनस है ना, तो साइन माइनस हो जाएगा ना, minus three x n n minus one, बाहर क्या आ जाएगा cos x plus n pi by two. ये जो माइनस कॉमन ले रहे थे ना, मान रहे थे कि आप इस लेवल पे हैं, वो बात आप समझ गए होंगे। अच्छा, यहाँ यहाँ साइन है, जब साइन कॉमन लोगे तो प्लस यहाँ क्या बचेगा, यहाँ आएगा थ्री एन एक्स स्क्वायर, ये माइनस है तो minus n n minus one n minus two, बाहर क्या आएगा sine x plus n pi by two. तो ये आपका nth derivative हो गया। थोड़ा मिला लेते हैं, x cube minus three n n minus one x cos plus three n x square आ गया, हाँ, minus n n minus one, अरे वाह गुड लिख दो, कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है हमसे बहुत ज़्यादा, हाँ ठीक है।